हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अपनी पढ़ाई भी अब आपने कंटिन्यू कर दी होंगी। और मुझे उम्मीद है कि ये खबर आपको पहले से ही मिल गई होंगी, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा है कि 13 फरवरी को ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है cgbse की तरफ से, छत्तीसगढ़ बोर्ड की तरफ से, कि अब आपकी कक्षाएं, आपके विद्यालय, आपके स्कूल 15 तारीख दिन सोमवार से प्रारंभ होने जा रहे हैं और आपकी वहाँ कंटिन्यूएशन में पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी। तो 15 फरवरी यानी कल से, सोमवार से आपके विद्यालय खुल रहे हैं, कक्षा नौवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के लिए, यानी नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, इन सभी विद्यार्थियों के लिए आपके स्कूल्स ओपन हो रहे हैं, चाहे वो आपके गवर्नमेंट के स्कूल हों या प्राइवेट स्कूल हों, ये सारी चीज़ें अब ओपन होंगी और आपकी पढ़ाई अब कंटिन्यूएशन में चलेंगी। और चूँकि अब जस्ट आपके दो महीने के बाद पंद्रह अप्रैल से आपकी बोर्ड परीक्षाएँ क्लास टेंथ वालों की स्टार्ट हो रही हैं और ऐसे ही क्लास ट्वेल्थ वालों की भी स्टार्ट हो रही हैं। उम्मीद है आप सबने टाइम टेबल तो नोट कर ही लिया होगा। अगर नहीं किया है टाइम टेबल नोट तो उसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगी, वहाँ से जा कर के आप अपने टाइम टेबल देख सकते हैं। और बच्चों, ये इस बात की निशानी है कि अब आपको पढ़ाई करना ही है। आप लोग अभी तक इस धोखे में थे कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम में भी कैंसिल हो सकते हैं या सिर्फ असाइनमेंट के बेसिस पर आपकी बोर्ड परीक्षाएं करवाई जाएंगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका भ्रम पूरी तरह से टूट गया है, क्योंकि टाइम टेबल भी आ गया है कि आपकी बोर्ड परीक्षाएं कब कब होनी है, किस किस सब्जेक्ट का। तो उसके हिसाब से अब आपके स्कूल्स भी लगभग दो महीने के लिए ओपन किए जा रहे हैं कि कम से कम कुछ पढ़ाई आपको करा दी जाए, ताकि दो महीने में आप कम से कम बोर्ड को लिखने के लिए, बोर्ड के एग्ज़ाम पेपर लिखने के लिए एबल हो जाएं और अपने बोर्ड एग्जामिनेशन अच्छे से कर अपीयर हों या उसको अच्छे से क्रैक कर सकें। अब दो महीने में तो आपकी उतनी अच्छी तैयारी नहीं हो सकती जितनी आपकी होनी चाहिए। तो ये सिर्फ बहुत छोटा सा टाइम पीरियड है जिसमें सारे सब्जेक्ट बहुत अच्छे से कवर कर पाना बहुत मुश्किल है। तो आपके पास बहुत कम समय है, इसी में आपको अपना सिलेबस ख़त्म करना है, इसी में आपको अपना रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करना है, बहुत सारे मॉडल पेपर लगाने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको प्रैक्टिस करने हैं और बहुत सारे काम करने हैं, रिवीजन भी करना है और बोर्ड एग्ज़ाम भी लिखना है, और ये सब कर पाना बहुत मुश्किल काम है। तो एटलीस्ट आपको क्या करना है कि कम से कम 2018 से लेकर के दो हज़ार, 2020 तक के आपके जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, 2018 से 2020 तक, ये तीन साल के प्रीवियस ईयर के पेपर आपको हर हाल में लगा लेने हैं, तीनों set, set A, set B, set C, her subject के। अगर आप ये कर लेते हैं तो आप लगभग लगभग काफ़ी हद तक आपका प्रिपरेशन हो गया।
क्योंकि सीजी बोर्ड का पैटर्न ही कुछ ऐसा है कि हर साल मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चन ही बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो आपको 2018, 19 और 20 ये जो पिछले साल के पेपर्स हैं, तीनों सेट हर सब्जेक्ट के प्रैक्टिस करने हैं। लगा लीजिए, कुछ मॉडल पेपर लगा लीजिए, कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस हर साल जो रिपीट होते हैं उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं भी कोशिश करूंगा कि बहुत जल्दी अपने इसी चैनल पर आ, क्रैश कोर्स की शुरुआत करूं, ताकि हम लोग इस दो महीने के अंदर अंदर आ, आपके पूरे मैथमेटिक्स के सिलेबस को कंप्लीट करवा सकें और आपकी तैयारी बहुत अच्छे रूप से करवा सकें। तो उसके लिए आपको करना यह है कि डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जा कर के आप टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि मैं सारी नोटिफिकेशन टेलीग्राम चैनल पर ही दूंगा, तो वहीं से आपको सारे अपडेट्स मिलेंगे। जैसे ही मुझे आपके अच्छे रिस्पांस आने लगेंगे वैसे ही मैं क्रैश कोर्स की शुरुआत कर दूंगा, जिसमें हम लोग चैप्टर वाइज मैथमेटिक्स के हर चैप्टर के सेलेक्टेड क्वेश्चंस, उसी में आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ जाएंगे, जिसको आप लोग बहुवैकल्पिक प्रश्न बोलते हैं, फिल इन the blanks भी कवर हो जाएंगे, ट्रू फॉल्स भी कवर हो जाएंगे, और आठ दस सेलेक्टेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आने की संभावना जिनकी 99% है, ऐसे क्वेश्चंस हम लोग हर चैप्टर से प्रैक्टिस करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप लोग टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए। यदि आपको कोई क्वेश्चन करना है तो आप कमेंट करके इसी वीडियो के नीचे आप मुझसे पूछ सकते हैं, या आप हमारे इंस्टाग्राम पे जा कर के हमारे प्रोफाइल को आप वहाँ पे फॉलो करिए और इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, वहाँ पर हम आपके सवालों के जवाब ज़रूर दे सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और ये नोटिफिकेशन आप पूरा पढ़ भी सकते हैं। देखिए नीचे ये सारी चीज़ें कि कोविड नाइन्टीन के सभी जो बचाव के संबंध में निर्देश जारी करती है गवर्नमेंट, उसका पालन करते हुए स्कूल आपके ओपन किए जा रहे हैं। इनको आप पढ़ सकते हैं। ये तेरह तारीख का नोटिफिकेशन है जो गवर्नमेंट ने रिलीज़ किया है। तब आपकी स्कूल भी खुल रहे हैं, तैयार हो जाइए, बैग बस्ता तैयार कर लीजिए और स्कूल जाइए, अपने बोर्ड का प्रिपरेशन करिए, ठीक है। और समय समय पर सारी चीज़ें आपको यहाँ से भी मिलेंगी। तो आप लोग Genius Academy के इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करिए ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहुँच सके। तो अपन मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। और अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट ज़रूर करिए या इंस्टाग्राम पे जाकर के मैसेज करिए और टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करिए, क्योंकि क्रैश कोर्स से रिलेटेड रिलेटेड सारी जानकारियाँ वहाँ पर आपको मिलेंगी बहुत जल्दी। तो चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।